नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल कंप्लीट study में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको कंप्लीट मैथ और जीके कराई जाएगी। तो पिछली वीडियो में हमने रेशियो एंड प्रोपोर्शन का चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। इस वीडियो में हम next chapter problems on ages, उम्र संबंधी प्रश्न करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, राम और सीता की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है। उनकी आयु का योग अट्ठाईस वर्ष है। आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? तो राम और सीता, इनकी आयु का अनुपात है तीन अनुपात चार। तो अनुपात में इनकी आयु का जोड़ कितना है? तीन और चार सात, सात रेशों इनकी आयु का जोड़ है। और क्वेश्चन में दिया हमें अट्ठाईस वर्ष, तो सात रेशो बराबर अट्ठाईस हो जाएगा। एक रेशो बराबर अट्ठाईस बटा सात, चार। तो इनकी आयु कितनी हो जाएगी? इस एक रेशो की मल्टीप्लाई इस तीन से करनी है और एक रेशो की वैल्यू की मल्टीप्लाई चार से करनी है। तो चार की तीन से करेंगे तो बारह और चार की चार से करेंगे तो सोलह। तो राम की आयु बारह वर्ष है और सीता की आयु सोलह वर्ष है। क्वेश्चन ने पूछा है आठ वर्ष बाद उनकी आयु का योग कितना होगा। तो ये प्रेजेंट है, आठ साल बाद निकालना तो आठ ऐड कर देंगे, इसकी आयु हो जाएगी बीस और इसकी हो जाएगी चौबीस। और इनका अनुपात पूछा है तो अनुपात निकाल देंगे, किससे कट रही है? चार से, चार पाँच बीस और चार छिका चौबीस, तो पाँच रेशो छः आ जाएगा, ऑप्शन बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सेकंड। अनुपमा और उसकी माँ की आयु का अनुपात तीन अनुपात आठ है, उनकी आयु का अंतर पैंतीस वर्ष है, तो चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? तो अनुपमा और उसकी माँ, मदर एम से डिनोट कर लेते हैं, तो इनका अनुपात है तीन अनुपात आठ और रेशियो में इनका अंतर कितना है? पाँच। तो पाँच रेशियो बराबर किसके हो जाएगा? इसने पैंतीस वर्ष दिया है तो एक रेशियो बराबर सात, तो एक रेशियो की मल्टीप्लाई इस तीन से करनी, तो सात की तीन से करेंगे तो इक्कीस, सात की आठ से करेंगे तो छप्पन। और चार वर्ष बाद पूछा है तो चार ऐड कर देंगे, इसकी आयु आ जाएगी पच्चीस और इसकी आ जाएगी साठ। और इनका अनुपात पूछा है तो किससे कटनी अभी ये पाँच से, तो पाँच पाँच पच्चीस और साठ को पाँच से काटेंगे तो बारह, तो पाँच अनुपात बारह इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पिता और पुत्र की आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है, उनकी आयु का गुणनफल एक सौ नवासी वर्ष है, तीन वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा?
तो ये फादर है और ये सन, इनकी आयु का अनुपात है सात अनुपात तीन। तो इनकी आयु का गुणनफल दे रखा है, तो इसमें हम क्या करते हैं, गुणनफल वाले में x मान के कर लेते हैं। तो ये सात एक्स है और ये तीन एक्स। अब इनकी आयु का मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्कीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये किसके बराबर है, एक सौ नवासी के। तो एक्स स्क्वायर इक्कीस बटा नहीं, एक सौ नवासी बटा इक्कीस करेंगे तो ये आ जाएगा नौ, और एक्स निकालेंगे तो ये तीन आ जाएगा। अब इस x की मल्टीप्लाई इस सात एक्स से तो इसकी करेंगे तो तीन सात इक्कीस और तीन की तीन एक्स से करेंगे तो नौ। तो पिता इक्कीस साल का है और बेटा नौ साल का है, और तीन वर्ष के बाद आयु पूछिए तो तीन ऐड कर देंगे। ये इक्कीस और नौ इनकी प्रेजेंट एज थी, तो ये आ गया चौबीस और ये आ गया बारह। इनकी रेशो निकालेंगे तो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, दो रेशो एक इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एक पिता की आयु पुत्र की आयु से दुगुनी है। बीस वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु से बारह गुनी थी, पिता की वर्तमान आयु क्या होगी? तो एक पिता की आयु कितनी है, पुत्र की आयु की दुगुनी। ये फादर मान लेते हैं और ये सन। अगर सन की आयु एक है तो पिता की आयु इससे दुगुनी है, तो ये दो हो जाएगी। और बीस वर्ष पूर्व कितनी आयु थी इनकी, पुत्र की आयु एक मान लेंगे तो पिता की आयु बारह गुनी थी इससे। ये रेशियो की ट्रिक हमने फर्स्ट पार्ट में कराई थी, अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो पहले वो देख लीजिए, फिर अच्छे से समझ आ जाएगी आपको। तो अब इस एक की मल्टीप्लाई इस दो से करनी होती है और इस बारह की मल्टीप्लाई इस एक से, और ज़्यादा में से कम को घटा देना है। तो एक की दो से करेंगे दो और बारह की एक से करेंगे तो बारह, तो बारह में से दो गए तो दस। अब इसकी एक की मल्टीप्लाई इस बीस से और इस बारह की मल्टीप्लाई इससे, और ज़्यादा में से कम को घटा देना है। तो एक की बीस से करेंगे बीस और बीस की बारह से करेंगे तो दो सौ चालीस, दो सौ चालीस में से बीस गए तो दो सौ बीस, तो दस रेशियो बराबर दो सौ बीस है, तो एक रेशियो बराबर बाईस। अब इस एक रेशियो की मल्टीप्लाई इस दो से और एक से कर देनी है, ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना हमेशा। तो बाईस की दो से करेंगे तो चवालीस और बाईस की एक से करेंगे तो बाईस। तो पिता की आयु है चवालीस साल और बेटे की आयु है बाईस साल। तो पिता की वर्तमान आयु पूछा है तो ये आ जाएगी चवालीस, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं पाँच का। महेश की वर्तमान आयु उसके पुत्र की आयु की चार गुनी है। तो ये महेश है और ये इसका पुत्र है। अगर पुत्र की आयु एक वर्ष है तो इसके पिता की आयु चार गुनी हो जाएगी, तो चार हो जाएगी ये। और दस वर्ष बाद तो दस ऐड कर देंगे दोनों साइड, तो दस वर्ष बाद महेश की आयु अपने पुत्र की दोगुनी हो जाएगी। तो अगर इसके पुत्र की आयु एक मानते हैं तो इसकी दुगुनी दो हो जाएगी महेश की आयु। अब इस एक की मल्टीप्लाई इस चार से और दो की इससे, ज़्यादा में से कम को घटा देना है। तो एक की चार से करेंगे चार, दो की एक से करेंगे तो दो, चार में से दो गए तो दो। अभी एक की इससे और दो की इससे, एक की दस से करेंगे दस, दो की दस से करेंगे बीस, बीस में से दस गए तो दस। दो रेशो बराबर दस है, एक रेशो बराबर पाँच। एक रेशो की मल्टीप्लाई अब चार से और एक से, चार से करेंगे तो बीस और एक से करेंगे तो पाँच। अब क्या पूछा, महेश के पुत्र की वर्तमान आयु, तो महेश के पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है, पाँच वर्ष आ जाएगी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दस वर्ष पूर्व राकेश की आयु राम की आयु की तीन गुना थी, लेकिन दस वर्ष बाद राकेश की आयु राम की आयु से दुगुनी होगी, तो दोनों की वर्तमान आयु का अनुपात ज्ञात कीजिए। इसमें हमें प्रेजेंट एज नहीं दी हुई, तो हम इसमें क्या करेंगे, प्रेजेंट एज मान लेते हैं, यहाँ है प्रेजेंट एज, तो इससे दस वर्ष पूर्व कितनी आयु दी हुई है राकेश की, ये राकेश है और ये राम, तो राम की आयु से तीन गुना है राकेश की आयु। अगर राम की आयु एक है तो राकेश की आयु तीन हो जाएगी। और दस वर्ष बाद प्रेजेंट एज से दस वर्ष बाद राकेश की आयु राम की आयु की दुगनी हो जाएगी। राम की आयु एक है तो राकेश की आयु दो हो जाएगी। और इनके बीच में कितना अंतर आ गया, ये प्रेजेंट एज है, ये इससे दस साल पहले और दस साल बाद, तो इनके बीच अंतर आ जाएगा बीस साल का। तो एक की तीन से मल्टीप्लाई करनी है, दो की एक से, तो ये तीन आ जाएगा, ये दो, तीन में से दो गया तो एक, इस एक की मल्टीप्लाई बीस से और दो की इस बीस से, और ज़्यादा में से कम को घटा देना है। तो एक की बीस से करेंगे बीस, दो की बीस से करेंगे चालीस, चालीस में से बीस गए तो बीस, तो एक रेशो बराबर बीस आ गया। अब इस बीस की मल्टीप्लाई इस तीन से कर देनी है, ये आ जाएगा साठ, और इस बीस की मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो ये आ जाएगा बीस। और ये दस साल पहले की आयु है, दस साल पहले की आयु है, प्रेजेंट एज निकालनी है तो इसमें दस ऐड करना पड़ेगा। तो साठ में दस ऐड करेंगे तो सत्तर और बीस में दस ऐड करेंगे तो तीस। और किसकी पूछी है इसने, दोनों की पूछी है, तो इनका रेशियो निकालेंगे तो ये सात रेशियो तीन आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा। ये इसने उल्टा दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सात का। चार वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु से आठ गुना थी, वर्तमान में पिता की आयु पुत्र की आयु से चार गुना है। इसने प्रेजेंट एज दी हुई है तो हम प्रेजेंट एज पहले लिखते हैं। ये फादर है और ये सन, तो पुत्र से चार गुणी आयु पिता की है, तो इसकी एक मानेंगे तो इसकी चार मानेंगे। और चार वर्ष पूर्व पिता सन का एक आठ गुना हो जाएगा।
तो इसकी मल्टीप्लाई इस चार से, आठ की मल्टीप्लाई एक से, चार से करेंगे तो चार और आठ की एक से करेंगे तो आठ, आठ में से चार गए तो चार, एक की चार से करेंगे और आठ की इस चार से, तो ये चार आ जाएगा और आठ सौ के बत्तीस, बत्तीस में चार गए तो अट्ठाईस, तो चार रेशो बराबर अट्ठाईस है तो एक रेशो बराबर सात आ जाएगा। सात की मल्टीप्लाई चार से करेंगे तो अट्ठाईस और एक से करेंगे तो सात। क्या पूछा, पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है? पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है? सात वर्ष, बी ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आठ का। राम की आयु उसके पिता की आयु की आधी है और बीस वर्ष पूर्व राम के पिता की आयु राम की आयु की छः गुनी थी, तो आज राम व उसके पिता की आयु कितनी है? तो ये राम है और ये इसका पिता है, फादर मान लेते हैं इसको। तो राम की आयु उसके पिता की आधी है, अगर उसके पिता की आयु दो वर्ष है तो राम की कितनी हो जाएगी? इसकी आधी एक वर्ष। और बीस वर्ष पूर्व राम के पिता की आयु राम की आयु की छः गुनी होगी, अगर राम की आयु एक है तो इसकी छः गुनी होगी, मतलब छः हो जाएगी ये। अब इस एक की मल्टीप्लाई दो से, छः की एक से, तो कितना आ जाएगा? दो यहाँ पे और यहाँ पे छः, छः में से दो गए तो चार। अब इस एक की मल्टीप्लाई बीस से और छः की मल्टीप्लाई इस बीस से, तो इसकी करेंगे तो बीस और छः की बीस से करेंगे तो एक सौ बीस, एक सौ बीस में से बीस गए तो सौ, तो चार रेशो बराबर सौ, एक रेशो बराबर पच्चीस, पच्चीस की दो से करेंगे तो पचास और पच्चीस की एक से करेंगे तो पच्चीस। तो आज राम वह उसके पिता की आयु कितनी है? पच्चीस और पचास और पच्चीस, तो डी ऑप्शन आ जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं नाइन का। राम की आयु रहीम की आयु की तीन गुना है, पाँच वर्ष बाद राम की आयु रहीम की आयु की ढाई गुना हो जाएगी, तो राम व रहीम की वर्तमान आयु बताना है। तो यहाँ पे मान लेते हैं राम, यहाँ पे रहीम। तो राम की आयु रहीम की आयु की तीन गुना है, अगर रहीम की आयु एक है तो राम की आयु कितना हो जाएगी? इसका तीन गुना मतलब तीन। और पाँच वर्ष बाद दोनों साइड पाँच ऐड करना है, पाँच वर्ष बाद क्या हो जाएगा? राम की आयु रहीम की आयु की ढाई गुना हो जाएगी। ढाई गुना क्या होता है? पाँच बटा दो। अगर रहीम की आयु दो है तो इसका पाँच गुना कितना हो जाएगा? पाँच। तो रहीम की आयु दो वर्ष हो जाएगी और राम की आयु पाँच वर्ष। अब इस दो की मल्टीप्लाई तीन से और पाँच की एक से, इसकी दो की तीन से करेंगे छः और पाँच की एक से करेंगे तो पाँच, छः में से पाँच गया तो एक। इस दो की पाँच से करेंगे और पाँच की इस पाँच से, तो दो की पाँच से करेंगे दस और पाँच की पाँच से करेंगे पच्चीस, पच्चीस में से दस गए तो पंद्रह, एक रेशो बराबर पंद्रह आ गया। अब इसकी मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो पैंतालीस और एक से करेंगे तो पंद्रह, तो इनकी आयु वर्तमान आयु पूछा है तो ये पैंतालीस और पंद्रह आ जाएगी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दस का।
पिता की आयु बेटे की आयु की तीन गुना है, ये फादर मान लेते हैं और ये सन। पिता की आयु बेटे की आयु की तीन गुना, बेटे की आयु अगर एक है तो इसकी तीन गुना हो जाएगी तीन, और बारह वर्ष बाद दोनों साइड बारह ऐड करेंगे, उसकी आयु बेटे की आयु की दो गुनी होगी। और इसके बेटे की आयु एक है तो इसकी दो गुनी दो हो जाएगी। अब इस एक की मल्टीप्लाई तीन से और दो की एक से, तीन से करेंगे तीन, दो की एक से करेंगे तो दो, ज़्यादा में से कम को घटाना है तो एक आ जाएगा। इस एक की बारह से, इस दो की इस बारह से, एक की बारह से करेंगे बारह और दो की बारह से करेंगे तो चौबीस, चौबीस में से बारह गए तो बारह, तो एक रेशो बराबर बारह। इस तीन से मल्टीप्लाई करेंगे इस बारह की तो छत्तीस और एक से करेंगे तो बारह, और इनकी वर्तमान आयु कितनी आ जाएगी छत्तीस और बारह, ऑप्शन बी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ग्यारह का। दस वर्ष पूर्व सरला की माता की आयु उसकी आयु से चार गुना थी, दस वर्ष बाद माता की आयु पुत्री की आयु से दो गुनी होगी। तो इसमें हमने इसमें हमें परसेंटेज नहीं दी हुई है तो हम परसेंटेज मानेंगे यहाँ पे। और इससे दस वर्ष पूर्व ये मदर होगी और ये सरला, तो सरला की माता की आयु कितनी है, सरला की आयु से चार गुना। अगर सरला की आयु एक है तो इसकी माता की चार हो जाएगी। और दस वर्ष बाद माता की आयु पुत्री की आयु से दो गुनी होगी। अगर सरला की एक आयु है तो इसकी माता की आयु दो हो जाएगी। और बीच अंतर कितना हो गया, दस साल पहले और दस साल बाद, बीस का अंतर हो गया यहाँ पे। तो इस एक की मल्टीप्लाई चार से, दो की एक से, यहाँ पे आ जाएगा चार और यहाँ पे दो, चार में से दो गए तो दो, इस एक की इस बीस से और दो की इस बीस से, और ज़्यादा में से कम को घटा देना है तो यहाँ पे बीस आएगा, यहाँ पे चालीस, चालीस में से बीस गए तो बीस, दो रेशो बराबर बीस है तो एक रेशो बराबर दस, एक रेशो की मल्टीप्लाई यहाँ पे करनी है तो यहाँ पे आ जाएगा चालीस और एक की यहाँ पे करेंगे तो दस। और ये दस वर्ष पूर्व की आयु है, वर्तमान की आयु निकालेंगे तो इसमें दस ऐड करेंगे तो चालीस में दस ऐड करेंगे तो पचास और दस में दस ऐड करेंगे तो बीस, तो पचास और बीस इनकी वर्तमान आयु है। और इसमें क्या पूछा है, इसने अनुपात पूछा है तो अनुपात कितना आ जाएगा पाँच अनुपात दो, ऑप्शन सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बारह का। श्याम की आयु अपने पिता की आयु से आधी है, तो श्याम के पिता को मान लेते हैं एफ और फादर, और श्याम की आयु को एस मान लेते हैं श्याम को। तो श्याम के पिता की आयु कितनी है, दो मान लेते हैं, तो श्याम के पिता की आयु दो मान लेते हैं और तो श्याम की आधी है तो मतलब दो का आधा एक हो जाएगा। और बीस वर्ष बाद उसके पिता की आयु श्याम की आयु से डेढ़ गुना होगी। डेढ़ गुना मतलब कितना होता है, तीन बटा दो। अगर इसके श्याम की आयु दो है तो इसका डेढ़ गुना कितना हो जाएगा, तीन। अब इस दो की मल्टीप्लाई इस दो से, तीन की मल्टीप्लाई इससे, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे चार, तीन की एक से करेंगे तीन, चार में से तीन गया तो एक। इस दो की मल्टीप्लाई इस बीस से, इस तीन की मल्टीप्लाई इस बीस से, तो दो की बीस से करेंगे चालीस, तीन की बीस से करेंगे साठ, साठ में से चालीस गए तो बीस, तो एक बराबर बीस आ गया। बीस की मल्टीप्लाई इस दो से करनी है चालीस, और बीस की एक से करेंगे तो बीस, चालीस और बीस इनकी वर्तमान आयु आ जाएगी। और इसने क्या पूछा है, श्याम के पिता की वर्तमान आयु, तो श्याम के पिता की वर्तमान आयु है चालीस वर्ष, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं तेरह का। रमेश, महेश और अमित की वर्तमान आयु का योग तिरानवे वर्ष है। दस वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार था, तो दो रेशियो तीन रेशियो चार, तो ये अनुपात दस वर्ष पूर्व है और अब वर्तमान में इनकी आयु का योग है तिरानवे, तो दस वर्ष पूर्व इनकी आयु का योग कितना होगा, इसमें से तीस घटा देंगे, ये आ जाएगा सिक्सटी थ्री। तो दस वर्ष पूर्व रेशियो कितना था, दो रेशियो तीन रेशियो चार, और इनका जोड़ कितना हो जाएगा, दो और तीन पाँच और चार नौ, तो नौ रेशियो बराबर कितना है तिरसठ, तो एक रेशियो बराबर सात आ जाएगा। और इसने क्या पूछा है, अमित की वर्तमान आयु, और ये है रमेश, ये महेश और ये अमित, तो अमित की आयु का अनुपात कितना है चार, तो सात का मल्टीप्लाई चार से करेंगे तो अट्ठाईस, और ये अट्ठाईस वर्ष दस साल पहले की है, अब की निकालेंगे तो दस ऐड करना पड़ेगा, ये आ जाएगा अड़तीस, ऑप्शन सी आ ऑप्शन डी आ जाएगा। और अगर हम इसको बेसिक से करें तो ये रमेश, ये महेश और ये अमित, दो अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इसको दो एक्स मान लेते हैं, इसको तीन एक्स और इसको चार एक्स, और ये दस वर्ष पूर्व की आयु है। परसेंटेज निकालेंगे तो दस ऐड करना पड़ेगा, तो परसेंटेज कितनी आ जाएगी इसकी, टू एक्स प्लस टेन और इसकी थ्री एक्स प्लस टेन और इसकी फोर एक्स प्लस टेन, ये इनकी परसेंटेज आ गई। और इनकी परसेंटेज का योग कितना दे रखा है, तिरानवे। अब इन तीनों को ऐड करेंगे तो दो एक्स और तीन एक्स और चार एक्स कितना हो जाएगा, दो और तीन पाँच और चार नौ एक्स, दस बीस तीस ये हो जाएंगे और नाइन्टी थ्री, तो नाइन एक्स बराबर तिरानवे माइनस तीस, नाइन एक्स बराबर तिरसठ और एक्स बराबर तिरसठ बटा नौ सात। और एक्स की मल्टीप्लाई अब परसेंटेज निकालनी है इसकी, इसकी अमित की, तो परसेंटेज कितनी थी अमित की, फोर एक्स प्लस टेन, तो एक्स की जगह सात रखेंगे, सात चौके अट्ठाईस और जमा दस बराबर अड़तीस आ गया। ये इसका बेसिक था और ये इसकी ट्रिक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फोर्टीन का। अरुण और दीपक की वर्तमान आयु का अनुपात, अरुण व दीपक की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है। छः वर्ष बाद छः ऐड कर देंगे, अरुण की आयु छब्बीस वर्ष होगी, तो अरुण की आयु अब है चार एक्स मान लेते हैं, और छः वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? छब्बीस। ये अरुण की आयु है। तो एक्स उस साइड जाएगा तो छब्बीस माइनस छः बीस और एक्स बराबर बीस बटा चार पाँच आ जाएगा। तो क्या पूछा? दीपक की वर्तमान आयु पूछा है। दीपक की वर्तमान आयु है थ्री, थ्री एक्स है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं पंद्रह का। समीर और आनंद की वर्तमान आयु का अनुपात है पाँच अनुपात चार। तीन वर्ष बाद दोनों साइड तीन ऐड कर देंगे, इनकी आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात नौ हो जाएगा। नौ की मल्टीप्लाई पाँच से, ग्यारह की मल्टीप्लाई चार से, नौ की पाँच से करेंगे पैंतालीस और ग्यारह की चार से करेंगे चवालीस। पैंतालीस में चवालीस गया तो एक, नौ की तीन से ग्यारह की इस तीन से, नौ की तीन से करेंगे सत्ताईस, ग्यारह की तीन से करेंगे तैंतीस, तो तैंतीस में से सत्ताईस गए तो छः, तो एक रेशो बराबर छः। और किसकी आयु पूछा? आनंद की वर्तमान आयु, तो अनुपात था चार आनंद की आयु का, तो छः चौके करेंगे तो चौबीस, ऑप्शन सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सिक्सटीन का। दस वर्ष पूर्व दीपक की आयु अजीत की आयु से दुगुनी थी। यदि दस वर्ष बाद दीपक की आयु चालीस वर्ष हो तो अजीत की आयु क्या होगी? तो अजीत की आयु को हम ए मान लेते हैं और दीपक की आयु को हम डी मान लेते हैं। वर्तमान आयु है ये इनकी। तो दस वर्ष पूर्व, तो दस वर्ष पूर्व दोनों में से दस माइनस कर देंगे तो दस वर्ष पूर्व दीपक की आयु अजीत की आयु की दोगुनी हो जाएगी, इसकी आयु की दोगुनी हो जाएगी। ठीक है, तो ये करेंगे डी माइनस टेन और ये टू ए माइनस ट्वेंटी। यदि दस वर्ष बाद दीपक की आयु चालीस वर्ष हो तो दस वर्ष बाद दीपक की वर्तमान आयु है डी और दस वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? डी प्लस टेन। तो दस वर्ष बाद दीपक की आयु चालीस वर्ष हो तो अब कितनी हो जाएगी? चालीस में से दस गए तो तीन, मतलब अब उसकी आयु तीस है। अब ये तीस इक्वेशन वन में रखना है तो डी की जगह तीस रखेंगे तो तीस माइनस दस बराबर टू ए माइनस ट्वेंटी, तीस में से दस गए तो बीस और two A plus minus twenty, ये ट्वेंटी माइनस का उधर जाएगा तो प्लस का, और बीस और बीस चालीस बराबर दो ए, ये दो मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो ए बराबर बीस आ जाएगी। तो अजीत की वर्तमान आयु कितनी आ जाएगी? बीस, ऑप्शन डी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सत्रह का। दस वर्ष पूर्व सचिन की आयु अजय की आयु से दोगुनी थी। तो सचिन की आयु को हम एस मान लेते हैं और अजय की आयु को हम ए मान लेते हैं। तो दस वर्ष पूर्व एस माइनस दस और ए माइनस दस, ये दस वर्ष पूर्व इनकी आयु है। तो दस वर्ष पूर्व सचिन की आयु अजय की आयु से दोगुनी थी।
उसके बाद क्या बोला, यदि दस वर्ष बाद सचिन की आयु, तो दस वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, एस प्लस दस, प्रेजेंट एज एस है, तो इसकी आयु कितनी हो जाएगी साठ, तो प्रेजेंट एज कितनी आ जाएगी दस, साठ में से गए तो पचास। अब इस पचास को यहाँ पे रख देंगे तो पचास माइनस दस बराबर दो ए माइनस दस, पचास में से दस गए तो चालीस, और दो मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में, और ए माइनस दस, ये आ जाएगा बीस, दस माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई तीस वर्ष, ऑप्शन बी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अठारह का। अभिषेक की आयु अपने पिता की आयु का छठा भाग है। दस वर्ष बाद अभिषेक के पिता की आयु अभिनव की आयु की दुगुनी होगी। यदि अभिनव का आठवां जन्मदिन दो वर्ष पूर्व मनाया गया हो तो अभिषेक की वर्तमान आयु क्या है? तो अभिनव का आठवां जन्मदिन दो वर्ष पूर्व मनाया था, तो अब वो कितने साल का होगा, दस साल का होगा। तो अभिनव की वर्तमान आयु कितना है, दस वर्ष। और इससे पहले क्या बोला है, दस वर्ष बाद अभिषेक के पिता की आयु, अभिषेक के पिता की आयु को हम एफ मान लेते हैं, और दस वर्ष बाद अभिषेक के पिता की आयु अभिनव की आयु की दुगुनी होगी। अभिनव की आयु अब दस वर्ष है और दस साल बाद बीस हो जाएगी, और इसका दुगुना है अभिषेक के पिता की आयु। तो एफ प्लस दस, दस और दस बीस दूनी चालीस, तो इधर दस प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो ये एफ बराबर तीस आ गया। तो अभिषेक की पिता की आयु कितनी है, तीस। और उससे पहले लाइन क्या बोला है, अभिषेक की आयु अपने पिता की आयु का छठा भाग है, तो इसके पिता की आयु तीस वर्ष है, तो अभिषेक की आयु कितना हो जाएगा, अपने पिता की आयु का छठा भाग, इसके पिता की आयु तीस है तो इसका छठा भाग कितना आ जाएगा, पाँच, ऑप्शन ए आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं उन्नीस का। यदि गुलजार की वर्तमान आयु में से छः घटाकर, गुलजार की वर्तमान आयु को हम जी मान लेते हैं, तो इसकी वर्तमान आयु में से छः घटाकर छः घटा दिया, उसके बाद जो शेषफल बचा है ये शेषफल, इसको हम अठारह से भाग दें, अठारह से भाग दे दिया, उसके बाद भाग दें तो अनूप की वर्तमान आयु प्राप्त होती है, तो ये आयु किसकी आ गई, अनूप की। उसके बाद क्या बोला, महेश की आयु पाँच वर्ष है, तो महेश की आयु पाँच वर्ष है। उसके बाद अनूप महेश से दो वर्ष छोटा है, तो अनूप की आयु कितना हो जाएगा, इससे दो वर्ष छोटा है तो अनूप की आयु तीन वर्ष हो जाएगी, और यहाँ पे अनूप की आयु कितनी रख देंगे, तीन, तो तीन बराबर कितना था, जी माइनस छः बटे अठारह, अठारह उस साइड जाएगा तो अठारह तीन चौवन बराबर जी माइनस छः, यहाँ पे छः माइनस का है उस साइड जाएगा तो प्लस का, तो चौवन और छः साठ, तो जी की आयु कितनी हो जाएगी, साठ। तो गुलजार की आयु पूछी इसने, साठ आ जाएगी, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी का।
ए और दो, ए और बी दो मित्र हैं। ए की आयु बी की आयु से दो वर्ष अधिक है, तो ए की आयु बी से दो वर्ष अधिक है। उसके बाद क्या बोला है, ए के पिता डी की आयु ए से, ए की आयु से दुगुनी है, तो डी की आयु ए से दुगुनी है। उसके बाद बोला बी की आयु उसकी बहन सी की आयु से दुगुनी है, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, टू सी। उसके बाद डी और सी में चालीस वर्ष का अंतर है, तो डी माइनस सी चालीस दे रखा है। तो ऐसी इक्वेशन हमने एक और बनानी पड़ेगी। तो ये देखो यहाँ पे डी बराबर टू ए है, तो ए निकालेंगे तो ये दो उधर मल्टी डिवाइड में चला जाएगा, तो ए बराबर डी बाई टू आ जाएगा। अब इस ए की मल्टी ए की वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे इस इक्वेशन में, तो ए की जगह क्या रख देंगे, डी बाई टू बराबर बी प्लस टू है, तो बी की जगह हम क्या रख सकते हैं, टू सी, तो टू सी यहाँ रख देंगे और प्लस टू। अब ये दो यहाँ पे डिवाइड में है, उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में दो की दो से करेंगे चार सी और इस दो की दो से करेंगे तो चार, और ये फोर सी यहाँ पे प्लस में इधर आएगा तो माइनस में बराबर चार। ये आ गई हमारी दूसरी इक्वेशन, ये थी पहली इक्वेशन। अब पहली में से दूसरी को माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे d minus four c is equal to four, ये दूसरी इक्वेशन है। माइनस करेंगे तो ये निशानी पलटी हो जाएंगी, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस। डी से डी कैंसिल, और चार सी में से एक सी गया तो तीन सी, और चालीस में से चार गए तो छत्तीस, तो सी बराबर छत्तीस बटा तीन बारह आ जाएगा। तो सी की वैल्यू आ गई बारह। और क्या पूछा है ए और सी की, तो ए की ओर निकाल लेंगे। अब सी की वैल्यू बारह है तो बी की कितनी आ जाएगी, सी की वैल्यू की दुगुना है तो बी की वैल्यू आ जाएगी बारह दूनी चौबीस, बी की वैल्यू चौबीस है और ए की वैल्यू क्या थी, बी से दो वर्ष बड़ा, तो बी की चौबीस है तो ए की कितनी आ जाएगी छब्बीस, तो छब्बीस और बारह, ऑप्शन डी आ जाएगा इसका। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, इससे आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कर देना। Thank you.